Hello friends, welcome to life experience education. आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं RRB NTPC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को। ये है हमारा क्लास नंबर 19 और इसमें हम इसके पार्ट General Awareness को आपके साथ डिस्कस करेंगे। Mission है हमारा रेलवे पार और टारगेट है 40 आउट ऑफ 40, यानी कि जो General Awareness वाला पार्ट कवर अप करता है 40 क्वेश्चंस को ये कवर अप करता है आउट ऑफ 100। साथ ही में ये जो क्वेश्चन पेपर है 18 अप्रैल 2016 का शिफ्ट फर्स्ट का ये क्वेश्चन पेपर है। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। Which is India's first defence satellite, यानी कि भारत का पहला रक्षा उपग्रह कौन सा है? तो ये है जी सैट सेवन। इसका नाम क्या है? जी सैट सेवन, और इसको लॉन्च किया गया था 2013 में, या यानी कि 2013 में इसको लॉन्च किया गया था। तो बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। साथ ही में बात करें तो ये जो फ्रेंच गुयाना है उसके कोरू अंतरिक्ष केंद्र से सफल परीक्षण इसका किया गया था और इस उपग्रह से देश की जो समुद्री सीमा की निगरानी क्षमता में गुणात्मक सुधार लाया जाएगा। ये हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्या है? G sat seven. Next question की तरफ बढ़ते हैं। The passenger reservation system of Indian railway is designed by, यानी कि भारतीय रेलवे की यात्री आरक्षण प्रणाली किसके द्वारा डिजाइन की गई है? तो जो यात्री आरक्षण प्रणाली है यानी कि पैसेंजर रिजर्वेशन सिस्टम है, ये डिजाइन किया गया है सी आर आई एस के द्वारा, सी आर आई एस के द्वारा इसको डिजाइन किया गया है। और इसका फुल फॉर्म क्या है? Central for railway information system. क्या है? Central for railway information system. बात करें इसके फॉर्मेशन की, यानी कि इसको स्थापना कब हुई है इसकी? 1986 में, 1986 में इसकी स्थापना हुई है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंतर्गत आता है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। तो बी इसका हो जाएगा correct answer. Question number third है, what is the chemical name given of chalk, यानी कि चौक जो होता है उसका रासायनिक नाम क्या है? तो चौक होता है, इसका रासायनिक नाम होता है कैल्शियम कार्बोनेट, यानी कि इस, इसका जो रासायनिक सूत्र पूछ लिया जाए यानी कि फॉर्मूला पूछ लिया जाए तो क्या होगा? C A C O three, calcium carbonate. ये हो जाएगा correct answer. Question number fourth है, what is the name of the book in Harry Potter series written by Jack Thorne to be published in mid 2016, यानी कि 2016 के मध्य में प्रकाशित होने वाली जैक थ्रॉन द्वारा लिखित हैरी पॉटर श्रृंखला की पुस्तक का नाम क्या है? तो इस पुस्तक का नाम है Harry Potter and the Cursed Child, यानी कि ये इसका हो जाएगा correct answer, Harry Potter and the Cursed Child, ये हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, article 29 of the constitution of India grants which of the following rights, यानी कि भारत के संविधान का अनुच्छेद 29 निम्नलिखित में से किस अधिकार को प्रदान करता है? अब सबसे पहले तो हम बात करें जो आर्टिकल ट्वेल्व, बारह से लेकर कहाँ तक, थर्टी फाइव तक, ये किसके अंतर्गत आते हैं? ये आते हैं फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत, फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत। और किस पार्ट में आते हैं ये? तो पार्ट थर्ड में के अंतर्गत ये आते हैं फंडामेंटल राइट्स। और ये आर्टिकल बारह से पैंतीस तक रहते हैं। और ये कहाँ से लिए गए हैं? ये लिए गए हैं यूएसए से। इतना कुछ तो पहले सबसे पहले आपको याद रखना है। और जो आर्टिकल ट्वेंटी नाइन है, यानी कि ये उनतीस आर्टिकल है, ये कहता है अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण, यानी कि protection of interest of minority, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। यानी कि बात करें हम जो आर्टिकल ट्वेंटी नाइन और थर्टी जो आते हैं ये किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये आते हैं कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। क्या है? कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट। तो सी इसका हो जाएगा correct answer. Question number six है, in which year was Facebook started, यानी कि फेसबुक की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी? तो जो फेसबुक स्टार्ट हुआ था ये हुआ था टू थाउजेंड फोर में, यानी कि बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। टू थाउजेंड फोर में इसका स्टार्ट हुआ था। और हेडक्वार्टर के बारे में बात करें तो हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका? कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया में है इसका हेडक्वार्टर। और इसके सीईओ कौन है? तो इसके सीईओ है मार्क जकरबर्ग, मार्क जकरबर्ग ये है। तो ये भी आपको याद रखना है। बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है what is the chemical formula of ozone, यानी कि ओजोन का रासायनिक सूत्र क्या है? तो आप सभी जानते हैं ओजोन का रासायनिक सूत्र है ओ थ्री, ओ थ्री है इसका रासायनिक सूत्र। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असर्शन दिया हुआ है और रीजन दिया है। तो सबसे पहले देखें, असर्शन दिया है earthworms are not good for agriculture, यानी कि जो केंचुआ होते हैं ये कृषि के लिए अच्छा नहीं है। तो ये यहीं गलत होता है। जो केचुआ होते हैं वो कृषि के लिए अच्छा माना जाता है, क्योंकि ये जो मिट्टी होती है, सॉइल होती है, उसका ये जो पोषक तत्व होता है मतलब उसको बढ़ाते हैं। साथ ही में रीजन दिया हुआ है जो अर्थवॉर्म्स होते हैं break down the soil into fine particles and make it soft, यानी कि केंचुए मिट्टी को बारीक कणों में तोड़ देते हैं और उसे नरम बना देते हैं। तो ये सेकंड जो रीजन दिया हुआ है ये करेक्ट है, यानी कि जो असर्शन है ये गलत हो जाएगा और रीजन सत्य हो जाएगा, यानी कि बी इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। A false but B is true, यानी कि बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का correct answer. Question number ninth है, what is the sound made by seal called, इस सील द्वारा बनाई गई ध्वनि को क्या कहा जाता है?
अब ये जो शील है एक तरह का एनिमल है जो पानी और ज़मीन दोनों पर रहता है और इसका जो साउंड क्रिएट करता है, ये जो साउंड रहता है वार्क, वार्क का साउंड ये रहता है। तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, who was the dentist who killed Cecil the lion in 2015, यानी कि 2015 में सेसिल द लॉयन की हत्या करने वाला दंत चिकित्सक कौन था? इनका नाम था वॉल्टर पाल्मर, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है the energy which we get from food is measured in, यानी कि हमें भोजन में जो भोजन से मिलने वाली ऊर्जा को मापा जाता है, तो कैलोरी में ये मापा जाता है, तो ए इसका हो जाएगा correct answer. Kelvin, kelvin temperature की इकाई है, टेम्परेचर इसे नापा जाएगा। फैट वसा यदि बोलें तो ये टूटता है, जो मिनिमम है एमिनो एसिड में ये टूटता है। वहीं कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो ये किस में टूटेगा? ग्लूकोज में टूटेगा, ये भी आपको याद रखना है। एम्पियर, एम्पियर करंट की इकाई है, तो ये भी याद रखना है। तो जो कैलोरी है इसमें जो फूड मेजर किया जाएगा एनर्जी का फॉर्म है, ये इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है how many litres of blood does an adult body have, यानी कि एक वयस्क के शरीर में कितने लीटर रक्त होता है? तो ये लगभग पाँच लीटर तक होता है एक वयस्क यानी कि एडल्ट के शरीर में, तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is known as the father of video games, यानी कि वीडियो गेम के पिता के रूप में, जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो किसको जाता, जाना जाता है? रॉल्फ एच वेयर, यानी कि डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। वीडियो गेम के जनक हैं Ralph H Baer. Next question है which wood is use to make a cricket bat, यानी कि क्रिकेट का जो बल्ला होता है उसको बनाने के लिए किस लकड़ी का उपयोग किया जाता है? तो ये जो विलो वुड है इसका यूज़ किया जाता है क्रिकेट का बल्ला बनाने के लिए, यानी कि बैट बनाने के लिए, तो बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है what of the given below device converts chemical energy to electrical energy, यानी कि नीचे नीचे दिए गए उपकरणों में से क्या रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करने के लिए, परिवर्तित करने के लिए बैटरी का यूज़ हम लोग करते हैं, तो बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 16 है who fought Ahmad Shah Abdali at the third battle of Panipat, यानी कि पानीपत की तीसरी लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली का मुकाबला किसने किया था? तो ये जो, जो थर्ड पानीपत लड़ी गई थी ये किस किस के बीच लड़ी गई थी? तो ये लड़ी गई थी मराठास वर्सेस किसके बीच? अहमद शाह अब्दाली, या इसको बोला जाता है अहमद शाह दुरानी। और जो कमांडर थे वो थे इनकी तरफ से अहमद शाह दुरानी, और मराठा की तरफ से हम बात करें तो मराठास की तरफ से कौन थे? मराठास की तरफ से, से सदाशिव राव भाऊ।
अब इनसे क्वेश्चन जरूर बनता है और ये भी पूछा जाता है ये लड़ी कब गई थी, जो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत थी, ये 1761, 1761 में ये लड़ी गई थी। तो अब बात करें इनसे रिलेटेड क्वेश्चन क्या बनते हैं। सबसे पहले बनता है first battle of Panipat, first first battle of Panipat, first battle of Panipat ये किस किस के बीच हुआ था? सबसे पहले 1526, 1526 में, और किस किस के बीच? बाबर वर्सेस इब्राहिम लोदी के बीच ये हुई थी। और इसमें कौन जीतते हैं? इसमें जीता है बाबर, इब्राहिम लोधी। बाबर इसमें जीता है, इब्राहिम लोधी हारता है। फिर सेकंड बैटल ऑफ पानीपत के बारे में बात करें, सेकंड बैटल ऑफ पानीपत ये कब होता है? ये होता है 1556, 1556 में होता है। और किस किस के बीच? अकबर, अकबर वर्सेस हेमू विक्रमादित्य, हेमू विक्रमादित्य के बीच होती है। तो इसमें अकबर जीतता है और हेमू विक्रमादित्य हार जाते हैं। और अंडर द गाइडेंस, क्योंकि इस टाइम पर अकबर की एज जो थी मात्र 14 साल की थी, यानी कि 14 इयर्स के एज के थे अकबर उस टाइम पर। तो ये किसके गाइडेंस में लड़ते हैं? Under the guidance of Bairam Khan, Bairam Khan. और थर्ड बैटल ऑफ पानीपत 1761 में लड़ी गई थी मराठास और किसके बीच? अहमद शाह अब्दाली के बीच में लड़ी गई थी। साथ ही में बात करें जो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था, यहाँ से ही जो है मुगल एम्पायर का उदय होता है। इतना कुछ आपको बैटल ऑफ पानीपत से याद रखना है। तीन बैटल ऑफ पानीपत हुई हैं, फर्स्ट 1526, सेकंड 1556 और थर्ड हुई है 1761 में। ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following is not a green house gases, यानी कि निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो बात करें हम ग्रीन हाउस गैसेस की, तो इसमें कौन कौन सी गैसेस होती हैं पहले तो बात करें, क्योंकि हर बार इससे क्वेश्चन जरूर बनता है। तो ग्रीन हाउस गैसेस के बारे में बात करें तो जो इसका परसेंटेज हम बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड CO2 ये लगभग 81% रहती है। फिर मीथेन, मीथेन ये लगभग 10% के आसपास रहती है। फिर नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड ये लगभग 7%। और फिर हम बात करें फ्लोरिनेटेड गैसेस, ये लगभग रहती हैं 3%। तो ये सब मिलाकर बनाती हैं 100% और इन्हीं को बोला जाता है क्या? Green house gases, green house gases.
अब क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन है और क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स इसमें ही आ जाता है, जो फ्लोरिनेटेड गैसेस रहेंगी उसमें आ जाएगा। तो डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। ऑक्सीजन एक ग्रीन हाउस गैस में नहीं आएगा, डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are stars primarily made of, यानी कि तारे मुख्य रूप से किसके बने होते हैं? तो हम सभी जानते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, हाइड्रोजन एंड हीलियम, इन दोनों के ये तारे बने होते हैं। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 19 है, on which date was the partition of India announced, यानी कि भारत के विभाजन की घोषणा किस तारीख को की गई थी? तो ये जो घोषणा की गई थी थर्ड जून 1947, यानी कि 3 जून 1947 को ये घोषणा की गई थी भारत के विभाजन की। बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, stainless steel was invented by, stainless steel का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो जो स्टेनलेस स्टील है इसकी खोज, इसका आविष्कार किया गया है हैरी ब्रेयरली, यानी कि बी सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। साथ ही में बात करें स्टेनलेस स्टील की, तो ये जो अलाव रहता है किस किस का, silicon, nickel, carbon, nitrogen and manganese का। किस किस का अलाव रहेगा? Silicon, nickel, carbon, nitrogen and manganese का। तो सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है द डिसीज सिरोसिस, यानी कि disease cirrhosis affect which organ in the body, यानी कि सिरोसिस शरीर में किस अंग को प्रभावित करता है? तो जो सिरोसिस है ये शरीर में किस अंग को प्रभावित करता है? ये लीवर को करता है। बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब जो सिरोसिस होता है ये कैंसर के बाद, यदि बात करें कैंसर के बाद सबसे गंभीर बीमारी होती है। इस बीमारी का इलाज कहा जाता है लीवर प्रत्यारोपण के अलावा और कोई भी इसका इलाज नहीं है, यानी कि इसमें जो लीवर ट्रांसप्लांटेशन होगा वो ही होता है। और इस रोग में जो होगा लीवर जो रहता है उसमें कोशिकाएं बड़े पैमाने पर नष्ट हो जाती हैं और इसके स्थान पर क्या होगा, फाइबर तंतुओं का निर्माण हो जाता है। तो बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, who presented the first union budget in 1947, यानी कि 1947 में पहला भारतीय बजट किसने प्रस्तुत किया? तो जो पहला भारतीय बजट 1945 में प्रस्तुत किया है ये किया है आर के शनमुखम चेट्टी ने। किसने? आर के शनमुखम चेट्टी ने इसको प्रेजेंट किया है 1947 में। सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। इनको हमने INDIAN POLITY में डिस्कस किया है क्वेश्चंस के थ्रू, यदि आपने इनको नहीं देखा तो जाकर ज़रूर देखिए। और हमारी सीरीज चलती है WeeklyCurrentAffairs की, WeeklyCurrentAffairs की हमारी सीरीज चलती है जो कि लगभग लगभग 27 वीक से हम लगातार WeeklyCurrentAffairs सीरीज चला रहे हैं, यानी कि लगभग ये 6 मंथ्स का हमारा WeeklyCurrentAffairs तैयार हो गया है, जो कि आने वाली एग्जाम्स जो एनटीपीसी स्टार्ट होने वाली हैं 28 दिसंबर से, इसमें आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो इनको भी आप ज़रूर देखा कीजिए। ये हर वीक में एक लेक्चर होता है लगभग 20 टू 25 मिनट्स का, तो ये आप ज़रूर देखिए, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 23 है, on which network was the first SMS sent, यानी कि पहला एसएमएस किस नेटवर्क पर भेजा गया था? तो ये वोडाफोन पर भेजा गया था, तो बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, मैकफी एजा। मैकफी क्या है? एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। इजी क्वेश्चन है, ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 25 है, which tennis player has been awarded the Padma Bhushan award 2016, यानी कि किस टेनिस के खिलाड़ी को पद्म भूषण पुरस्कार 2016 से सम्मानित किया गया था? तो 2016 में जो पद्म भूषण दिया गया था टेनिस प्लेयर सानिया मिर्जा को ये दिया गया था, तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और यदि 2020 के बारे में बात करें तो इस बार जो 2020 में मिला है बैडमिंटन खेलने वाली, बैडमिंटन खेलने वाली कौन? पीवी सिंधु को। पीवी सिंधु को, तो ये भी पूछा जा सकता है, पीवी सिंधु को मिला है क्या पद्म भूषण पुरस्कार 2020, बैडमिंटन की प्लेयर हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, what does ATM stands for, यानी कि एटीएम है किसके लिए, इसका फुल फॉर्म क्या है एटीएम का? तो इसका फुल फॉर्म है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। क्या है? ऑटोमेटेड टेलर मशीन। बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 27 है, to which dynasty did the famous patron of literature king Bhoj belong, यानी कि साहित्य के प्रसिद्ध संरक्षक राजा भोज का संबंध किस किस राजवंश से था? तो ये जो राजा भोज हैं ये परमार राजवंश से थे, तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और बात करें परमार वंश की, तो ये परमार वंश के लगभग नौवें राजा थे, आ, कौन? राजा भोज। और इन्होंने जो राजधानी कहाँ पर थी? धार, जो कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। धार एक प्लेस है मध्य प्रदेश में, ये इनकी राजधानी हुआ करती थी और लगभग 8वीं से 14वीं शताब्दी तक इन्होंने राज किया था परमार वंश ने। तो सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 28 है, what is the increase in the number of work days under the rural job guarantee scheme की MNREGA in drought affected areas, यानी कि जो सूखा प्रभावित क्षेत्रों में ग्रामीण कार्य गारंटी योजना मनरेगा के तहत कार्य दिवसों की संख्या में वृद्धि क्या है?
तो 50 दिन की कार्यवृद्धि मनरेगा में की गई है, जो कि सूखा प्रभावित क्षेत्र है, ग्रामीण एरिया है, तो डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और इसमें बात करें लगभग 100 डेज की, 100 दिन की जो रोजगार गारंटी दी जाती है और जहाँ पर सूखा और बाढ़ प्रभावित क्षेत्र होते हैं वहाँ पर एक्स्ट्रा 15 डेज ये रहता है, तो डी हो जाएगा इस इसका करेक्ट आंसर। साथ ही में मनरेगा जो है इसका फुल फॉर्म क्या है? महात्मा गांधी एम्प्लॉयमेंट गारंटी इसका फुल फॉर्म है। पहले नरेगा हुआ करता था, ये नेशनल रूरल एम्प्लॉय गारंटी हुआ करता था, फिर बाद में 2005 के लगभग ये मनरेगा हो गया, यानी कि इसमें महात्मा गांधी एम्प्लॉयमेंट गारंटी ये बन गया। साथ ही में बात करें इसकी शुरुआत कब हुई थी, इसकी शुरुआत हुई थी दो हज़ार, दो हज़ार ऐसे इसकी शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who conferred the title of Gurudev on Rabindranath Tagore, यानी कि रविन्द्रनाथ जो टैगोर थे उनको गुरुदेव की उपाधि किसने प्रदान की थी? महात्मा गांधी जी ने जो रविन्द्रनाथ टैगोर थे उनको गुरुदेव की उपाधि दी थी, तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है what denotes offering several products for sale as one combined product, यानी कि एक संयुक्त उत्पाद के रूप में बिक्री के लिए कई उत्पादों की पेशकश करने को क्या दर्शाता है? इसको बोला जाता है क्या? प्रोडक्ट बंडलिंग, यानी कि उत्पाद बंडलिंग इसको बोला जाता है। सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which was the capital of first Sri Lankan kingdom, यानी कि प्रथम श्रीलंकाई राज्य की राजधानी कौन थी? तो क्या हुआ करती थी इसकी राज्य की राजधानी? अनुराधापुरा। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। साथ ही में अभी के बारे में बात करें प्रेजेंट टाइम पर, इसकी जो राजधानी है क्या है? Capital Shri Jayawardenepura Kotte, legislative capital है श्री जयवर्धनेपुरे कोटे, और एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियल कैपिटल क्या है? कोलंबो। सारी में बात करें हम इसके इसके प्रेसिडेंट कौन है? गोटाबाया राजपक्षे, और प्राइम मिनिस्टर कौन है? महिंदा राजपक्षे। और एक और चीज़ बनती है इसकी करेंसी, करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपी। अब आपके लिए एक क्वेश्चन है कि जो इंडिया है, इंडिया और श्रीलंका, इंडिया और श्रीलंका को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहा जाता है? ये आपको comment सेक्शन में लिखकर बताना है कि इंडिया और श्रीलंका के बीच को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहा जाता है। सी है इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a bad conductor of heat, यानी कि निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा का कुचालक है? तो कौन है ऊष्मा का कुचालक? लकड़ी, वुड। वुड है एक ऊष्मा का अच्छा कुचालक, बैड कंडक्टर। ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है where will the 2022 Commonwealth Games be played, यानी कि 2022 के राष्ट्रमंडल खेल कहाँ खेले जाएंगे? तो ये खेले जाएंगे बर्मिंघम।
बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और इससे एक और क्वेश्चन बन सकता है कि ये कौन से नंबर के होंगे, तो ये होंगे बाईसवें नंबर के, ट्वेंटी सेकेंड नंबर के ये कॉमनवेल्थ गेम्स होंगे। इससे पहले ट्वेंटी फर्स्ट नंबर के थे, कहाँ पर खेले गए थे? गोल्ड कोस्ट में खेले गए थे। गोल्ड कोस्ट कहाँ पर है? गोल्ड कोस्ट है क्वींसलैंड यानी कि ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया। साथ ही में बात करें, ये 2018 में हुए थे, ये भी याद रखना है, 2018 में हुए थे। और इससे पहले जो ट्वेंटियथ नंबर के हुए थे वो हुए थे ग्लासगो में। और इसके पहले हुए थे कहाँ पर? नाइनटीन्थ नंबर के ये हुए थे, जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे नाइनटीन्थ नंबर के, ये हुए थे न्यू दिल्ली में 2010 में इनको कंडक्ट किया गया था दिल्ली कॉमनवेल्थ गेम्स को 2010 में। तो इतना कुछ इससे रिलेटेड आपको याद रखना है। क्या हो जाएगा इसका? बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। On average how many times does lightning strike the earth, यानी कि औसतन कितनी बार बिजली पृथ्वी पर गिरती है? तो हंड्रेड टाइम्स पर सेकेंड, यानी कि प्रति सेकंड सौ बार ये गिरती है। तो ये इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फिफ्थ है, which is the form of market where there is lack of competition, यानी कि बाजार का वह कौन सा रूप है जहां प्रतिस्पर्धा का अभाव होता है? तो इसको कहा जाता है मोनोपोली, यानी कि एकाधिकार। ये इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, the famous Sanchi Stupa was commissioned by, यानी कि प्रसिद्ध सांची स्तूप डैश द्वारा कमीशन किया गया था, निर्मित करवाया गया था, किसके द्वारा? अशोका के द्वारा। बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। हमने इंडियन हिस्ट्री में इसको डिस्कस किया है अच्छे से, तो इनको जाकर आप ज़रूर देखें, काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए रहेगा। और ये कहाँ पर है सांची स्तूप? ये है मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में भोपाल जो इसकी राजधानी है उसके लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर है ये सांची स्तूप। तो ये आपको याद रखना है। बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is called the queen of Arabian sea, यानी कि निम्नलिखित में अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? तो अरब सागर की रानी the queen of Arabian sea कहा जाता है कोची को। तो सी उसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, what is the name of the castle that was built in honour of world renowned composer Richard Wagner, यानी कि उस महल का नाम क्या है जो विश्व प्रसिद्ध संगीतकार रिचर्ड वैगनर के सम्मान में बनाया गया था? तो उस महल का नाम है न्यूसवास्टीन कैसल, यानी कि न्यूसवास्टीन महल उसका नाम है। बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, evaporation of water from leaves of plant is called, यानी कि एक पौधे की पत्तियों से पानी का वाष्पीकरण कहा जाता है? तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है क्या? वाष्पोत्सर्जन, यानी कि ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। इसको कहा जाएगा ट्रांसपिरेशन, वाष्पोत्सर्जन, ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how do you know Yarlung Tsangpo better, यानी कि यारलुंग त्सांगपो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो जो ब्रह्मपुत्र है इसको चाइना में क्या कहा जाता है? यारलुंग त्सांगपो। तो बीस का हो जाएगा करेक्ट आंसर। साथ ही में ये आज की सीरीज का हमारा लास्ट क्वेश्चन था। आपको लेक्चर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर आप ज़रूर किया कीजिए और Life Experience Education के साथ जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। और साथ ही में हम आपको बता दें कि हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, इंस्टाग्राम, Facebook Page और Telegram Channel पर आप हमें Life Experience Education पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं और यहाँ पर आप वीडियो की पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं। Thank you.